माननीय सभापति जी, जातिगत और धार्मिक जो है शोषण किया जा रहा है, इसलिए मेरी मांग भी है कि पुरानी पेंशन को भी अध्यक्ष जी बहाल किया जाए। जो कर्मचारी देश की सेवा में लगे हैं उनका भी सम्मान होना चाहिए। साथ साथ सभापति जी, भाजपा ने चुनावी लाभ के लिए सबका साथ सबका विकास के नारे दिए जो खोखले हैं। सभापति जी, पिछले सारे प्रधानमंत्रियों ने मिलकर जितना कर्ज लिया है उससे दुगना कर्ज हमारे वर्तमान के प्रधानमंत्री जी ने लिया है। किसान अगर अपना कर्ज माफ कराने के लिए जाता है तो लाठी झेलनी पड़ती है, जबकि सरकार ने धन्नासेठों का 15 लाख करोड़ रुपया माफ किया है। इस ओर हमें ध्यान देना पड़ेगा।
पेंशन का मुद्दा हो या फिर हजारों करोड़ रुपए का लोन लेकर अपने धन्ना सेठों को धनाढ्य करके गरीब मजदूरों, कर्मचारी, पेंशन धारकों का हक मारने वाली मोदी सरकार को क्या खूब घेरा संसद में चंद्रशेखर रावण ने। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आप सभी को पता है संसद का स्तर स्टार्ट हो चुका है। नई सरकार के गठन के साथ ही सभी विपक्षी दलों ने अपने अपने मुद्दे को लेकर सरकार को घेरना स्टार्ट कर दिया है और इसमें सबसे अहम मुद्दे हैं पेंशन का मुद्दा, पुरानी पेंशन बहाली का मुद्दा और agniveer स्कीम को रद्द कराने का मुद्दा। विपक्षी सांसदों ने एकजुट होकर सरकार को घेरने में कोई कसर नहीं छोड़ रखी है। agniveer को लेकर सारा विपक्ष एक समक्ष खड़ा हो गया है मोदी सरकार के खिलाफ और agniveer को रद्द करवाने की मांग पर अड़िग हो गया है। ऐसे में पुरानी पेंशन बहाली को लेकर भी हमारे माननीय सांसद चंद्रशेखर आजाद रावण ने यहाँ पर मोदी सरकार को घेरते हुए कहा कि कितने लंबे समय से हमारे कर्मचारी पेंशनधारक पुरानी पेंशन बहाली की मांग कर रहे हैं। मोदी सरकार एक बार फिर सत्ता में आई है तो हम मांग करते हैं कि पुरानी पेंशन को दोबारा बहाल करके कर्मचारी पेंशन धारकों के भविष्य जो अधर में लटका हुआ है उसको सुधारा जाए। ऐसे ही agniveer स्कीम जो कि नौजवानों के ऊपर तलवार की भांति लटका दी गई है उसको रद्द करके फिर से परमानेंट भर्ती स्टार्ट की जाए और जो भी हमारे नौजवान जिनका भविष्य agniveer के नाम पर अधर में लटका दिया है उनको फिर से प्रज्वलित किया जाए। तो ऐसे में हमारे सभी हाँ, जो दर्शक हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है, आप हमारे सांसद महोदय जो पहली बार सांसद बनकर आए हैं और पहली गर्जना में उन्होंने मोदी सरकार को हिला के रख दिया, संसद को हिला के रख दिया है, उन सभी को सपोर्ट करें और वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारे सांसद महोदय को और भी ज़्यादा उत्साह मिले और वो और भी तगड़े तरीके से दबंग आवाज़ में हमारे पेंशन धारकों की आवाज़ को उठा सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
माननीय सभापति जी, चीन हमें आंख दिखा रहा है और लगातार हमारे देश की सीमाओं में घुसपैठ कर रहा है।
इसलिए agniveer योजना को हटाकर पुनः सेना भर्ती शुरू की जाए और साथ साथ भारत की सबसे प्राचीन व बहादुर रेजिमेंट में से एक चमार रेजिमेंट को पुनः बाहर कर, बहाल करा जाए, ऐसा भी मेरा आपसे आग्रह है। माननीय सभापति जी, पिछले सारे प्रधानमंत्रियों ने मिलकर जितना कर्ज लिया है उससे दुगना कर्ज हमारे वर्तमान के प्रधानमंत्री जी ने लिया है। किसान अगर अपना कर्ज माफ कराने के लिए जाता है तो लाठी झेलनी पड़ती है, जबकि सरकार ने धन्नासेठों का 15 लाख करोड़ रुपए माफ किया है। इस ओर हमें ध्यान देना पड़ेगा, हमारी आने वाली पीढ़ियों को ये कर्ज चुकाना पड़ेगा। माननीय सभापति महोदय जी, किसानों को एमएसपी की लीगल गारंटी तथा किसानों का कर्ज माफ होना चाहिए। साथ साथ 2 अप्रैल 2018 को एससी एसटी के बच्चों पे बहुत बड़े पैमाने पे मुकदमे लगे थे, वो हमारी लड़ाई सही थी, ये सुप्रीम कोर्ट ने माना और बाद में सरकार ने माना, वो मुकदमे तुरंत वापस होने चाहिए। माननीय सभापति जी, प्रेस जो है उस पर भी शिकंजा कसा जा रहा है, जो पत्रकार सरकार के खिलाफ बोलता है नौकरी से हाथ धोना पड़ता है, और सोशल मीडिया हमारा हथियार है, उस पर तरह तरह के प्रतिबंध लगाए जा, जा रहे हैं और विरोध करने वालों को सोशल मीडिया हैंडल भी सस्पेंड करा दिए जा रहे हैं।
कृपया संक्षिप्त संक्षिप्त करें।
साथ साथ सभापति जी, पेपर लीक की परीक्षा, पेपर लीक और परीक्षाओं के कैंसिल होने से देश के नौजवानों का भविष्य खतरे में है। नीट, यूपी सिपाही भर्ती सभापति जी और उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में आरक्षण घोटाला हुआ है, कोई पूछने वाला नहीं, खून के आंसू रो रहे हैं बच्चे, बेरोजगारी का दंश युवा झेल रहे हैं।
कृपया
इसलिए मेरा आग्रह है कि युवाओं के लिए,
कृपया कृपया समाप्त करें चंद्रशेखर जी।
माननीय सभापति जी मैं पहली बार बोल रहा हूं, आप कहेंगे मैं बैठ जाऊंगा, मैं आपकी बात, मैं संवैधानिक मर्यादा का पालन करूंगा, मगर हम तो माननीय सभापति जी सुन ही रहे हैं।
नहीं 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 नहीं। एक मिनट आप बोलिए, एक मिनट बोल दीजिए, एक मिनट एक मिनट और बोलिए।
धन्यवाद, धन्यवाद सभापति जी। अध्यक्ष सभापति जी, नारी सम्मान की बात करने वाली सरकार, हमने मणिपुर देखा सर, हमने पहलवान बेटियों का हर्ष देखा सर, और हमने सर हाथरस की बेटी का हर्ष देखा सर, और हाथरस के परिवार को जो वादा किया था सरकार ने वो भी पूरा नहीं किया। और महिलाओं में भी स्पेशली दलित, पिछड़े और मुस्लिम वर्ग की, आदिवासी वर्ग की महिलाओं के साथ आज भी एनसीआरबी का डाटा कहता है सर जो जुल्म हो रहा है वो सहनीय नहीं है सर। साथ साथ कोविड में तैरती, हमने कोविड में बहुत सुना सर, कोविड में तैरती लाशें भी गंगा में हमने देखी है सर, और मजदूरों का हाल भी हमने देखा है।
कृपया कृपया समाप्त।
सभापति जी मैं सब समाप्त कर रहा हूं। नोटबंदी पे छोटे मझले उद्योग की जो कमर टूटी वो भी हमने देखी है। सभापति जी, शैक्षणिक संस्थानों, विश्वविद्यालयों में, चिकित्सा संस्थानों में ओबीसी, एससी, एसटी के योग्य अभ्यर्थी को एनएफएस करके जिस तरह निकाला जा रहा है, लेटरल एंट्री करके जिस तरह हमारे रास्ते बंद किए जा रहे हैं, ये भी हम देख रहे हैं सभापति जी। साथ साथ मेरा ये कहना है सर, ये सबका इशू है कि प्राइवेट कर्मचारी सर और सरकारी भी कई जगह पे आठ से ज्यादा घंटों से काम करते हैं और उनको जो सर उचित वेतन भी नहीं मिलता, तो न्यूनतम वेतन बीस हजार रुपए तय हो और 24 घंटे की ड्यूटी, उदाहरण के तौर पे यूपी पुलिस सर बहुत पूरा काम करते हैं वो लोग।
वो वो राज्य के विषय हैं, आप यहाँ
सर मैं आपके, आपके राज्य सरकार के, के लिए भी आपके संज्ञान में डाल रहा हूं विषय सर, पुलिस सब जगह है सर, लेकिन सवाल ये है सर, बहुत पसीना बात है, आठ घंटे की ड्यूटी और वेतन विसंगति बॉर्डर स्कीम से उनको जो है बाहर किया जाए।
नहीं नहीं, यहाँ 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 पे आप केंद्र सरकार की अकाउंटेबिलिटी है। अब कंक्लूड करें कंक्लूड धन्यवाद धन्यवाद।
माननीय।
धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।